Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक हेल्दी रेसिपी लेकर आए हैं। सिर्फ 10 मिनट में बहुत ही कम Ingredients का इस्तेमाल करके हम आसानी से karele ki sabji बनाएंगे। करेले के हेल्थ बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। ख़ास तौर पर डायबिटिक पेशेंट के लिए करेले का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। डायबिटीज़ के मरीज़ों में ब्लड शुगर लेवल को कम करता है। करेला स्वाद में कड़वा होता है, इसीलिए ज़्यादातर लोग इसे खाना पसंद नहीं करते। इसके कड़वेपन को दूर करने के लिए इसे नमक के पानी में भिगोया जाता है या फिर चीनी ऐड की जाती है, लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं करने वाले। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। karele ki sabji बनाने के लिए हमने 250 ग्राम करेले लिए हैं। इन करेलों को हमने छील लिया। आप देख सकते हैं कि हमने करेलों को पूरी तरह नहीं छीला है, सिर्फ हल्के हाथों से हमें इसे थोड़ा ही छीलना होता है। करेले को छीलने के बाद हमने इस तरह से स्लाइसिस में इसे कट कर लिया है। साथ ही में हमने इसके सारे बीज निकाल लिए और हमने ली है तीन मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज और दो हरी मिर्च कटी हुई। सब्जी बनाने के लिए हमने पैन में तीन tbsp तेल अच्छे से गर्म कर लिया। इस तेल में हम ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को तेल में अच्छे से सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कटी हुई प्याज और हरी मिर्च। देखिए, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और प्याज को हमें तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि प्याज सॉफ्ट होने लगी है। इससे ज़्यादा हम इसको फ्राई नहीं करेंगे। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे करेले और करेलों को हमें तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर करेलों को फ्राई करने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम इसमें हाफ टी स्पून नमक ऐड कर रहे हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। बस सूखे मसालों में हमें इसमें सिर्फ हल्दी और नमक ही ऐड करना है। इसके अलावा हम इसमें कोई मसाले ऐड नहीं करेंगे, ना ही हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर रहे हैं। इसीलिए मैंने आपसे पहले भी कहा था कि बहुत ही कम Ingredients में आसानी से टेस्टी और हेल्दी karele ki sabji बनकर तैयार हो जाती है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर पकाएंगे।
देखिए, हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाया है। हमारी जो सब्ज़ी है वो 80 परसेंट तक पक चुकी है। अभी हमें इसे और पकाना है तो इसे एक बार चेक कर लेंगे और फिर से कवर करके लो फ्लेम पर कुछ देर तक और पकाएंगे। हल्दी और नमक ऐड करने के बाद हमने इसे पाँच मिनट के बाद चेक किया था। उसके बाद हमने इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए और पका लिया। साथ ही में हमारी हेल्दी karele ki sabji बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे डिश आउट कर लेंगे। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं।